टूडे आवर टापिक इस रेस्पाइरेशन एंड आई वड लाइक टो कंफर्म यू वाट इस रेस्पाइरेशन सबसे पहले हम रेस्पाइरेशन को समझते हैं कि रेस्पाइरेशन है क्या पहले ही माना जाता था कि आक्सीजन का नीचर से इन्हेल होना और कार्बन डायक्साइड का बाहर निकालना वो स्वशन है आक्सीजन का एकमास्पेर से सबस्विस्टो मेटल के अंदर आना कार्बन डायक्साइड का सबस्विस्टो मेटल काविटी से बाहर जाना ये रेस्पाइरेशन कहा जाता था है लेकिन ये पौधों के अंदर गैसियस एक्सचेंज है ये रेस्पाइरिशन नहीं है तो फिर रेस्पाइरिशन है क्या तो रेस्पाइरिशन को अभी तक किसी मान्य परिभासा के अंदर नहीं रखा गया है लेकिन काम चलाओं जो डिपनीशन है उसको हम ऐसे समझ सकते हैं कि रेस्पाइरिशन इस एकाम्प्लेक्स केकलिटिक प्रोसेस इन विच प्लेक्स फूड मट्रियल्स आर ब्रोकेन डाउन इन्टो सिंपलर वन्स एनर्जी इमिटेड इस्टोर्ड इन फार्म आप एटीपी एंड यूटिलाइज इन डिफ्रेंट मेटाबोलिक एक्टिविटीज एज वेल एज कार्बन डाई आगसाइड इमिटेड एज बाई प्रोड़क्ट दूसरे सब्दों में हम यह कह सकते हैं कि स्वसर्ण एक जटिल आक्सिकारक प्रक्रिया है जिसमें कंप्लेक्स फूड माटिरियल्स सुच्म माटिरियल्स के अंदर तूटते हैं उनसे जो उर्जय आउमुक्त होती है वो एटीपी के रूप में संचित हो जाती है जिनका जिवधारी अपने विभिन तरह के जेविक रियाओं में इस्तेमाल करते हैं इसको हम समानेते जो है इस तरह से डिनोट कर सकते हैं C6H12O6 plus 6O2 6CO2 plus 6H2O plus 673 kilo calorie energy अब यह तो हो गया यह ग्लुकोज के ऊपर आक्सिजन जो है रियक्ट किया इसमें इसको कम्प्लीट आक्सिडेशन में कार्बन डाइक्साइड बनाया वाटर बनाया और उससे जो और्जा निकली अत्यदिक मात्रा में वह ओधे के विभिन जेविक रियाओं में इस्तेमाल गोई अब हम बात करते हैं कि यह रेस्पाइरेटरी सबस्टेट्स क्या है इसको अभी हमने जो है बात करी थी कि रेस्पाइरेटरी सबस्टेट्स का ही आक्सिडेशन होता है तो रेस्पाइरेटरी सबस्टेट्स हैं क्या तो हम यह समझते हैं कि all those organic materials such as carbohydrates, carbohydrates, fats, protein, which is used in respiration as a fuel is known as respiratory substrates. मतलब कि वो सभी रासाइनिक पतार्थ जैसे कि कर्भोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, जिनका respiration में इधन के रूप में इस्तेमाल होता है, उनको हम respiratory substrates के रूप में जानते हैं. अब बात आती है कि ये respiration कितने तरह का होता है, how many types of respiration occurs in nature. तो इसको हम ऐसे समझते हैं कि अगर हम इसको respiratory substrate के आधार पे जो है विभाजित करें, तो जो है ये दो तरह का होता है, एक को respiratory substrate के आधार पे ये दो तरह का होता है, एक को हम कहते हैं floating respiration, floating respiration में carbohydrates का oxidation होता है, और इसको हम floating respiration कहते हैं, लेकिन जब कभी भी nature में जिवधारी के अंदर carbohydrates की कमी हो जाती है, उस दोरान उसके अंदर जो fat और proteins हैं, वो भी oxidation में आ जाते हैं, उज्या प्रदान करने के लिए, तर उसको हम प्रोटोप्लाज्मिक respiration के नाम से जानते हैं, तो अंदर बसिश nombreux तो तो, यह अंदर बसि cocoa जानते हैं, वाइल, in some stress conditions, when carbohydrates are acute in organism, then fat and proteins undergoes to complete oxidation, then it is known as protoplasmic respiration. तो यह तो आधार हो गया, respiratory substrate के आधार पे. अब यदि हम oxygen के उपस्थिती के आधार पे respiration को divide करें, तो हम पाते हैं कि यह respiration जो है, वो दो तरह का होता है. एक को हम कहते हैं aerobic respiration और दूस्तरे को कहते हैं anaerobic respiration. aerobic respiration वह स्वसन है, जिसके अंदर respiratory substrate का complete oxidation होता है, और यह oxygen की उपस्थिती में होता है. इसको हम इस तरह से निरूपित कर सकते हैं, C6, H12, O6, 6, O2, 6, CO2, 6, O2, 6, O2, 673 kilocalorie energy. और दूसरा है anaerobic respiration, anaerobic respiration generally take place in absence of oxygen, मतलब oxygen के अनुपस्तिती में जो होता है, उसको हम anaerobic respiration कहते हैं, anaerobic respiration में incomplete oxidation चुकी यह होता है, इसलिए खम मात्रा में उर्जा emit होती है. इसको हम ऐसे समझ सकते हैं, C6, H12, O6, 2, C2, H5, O, H, प्लस 2, CO2, प्लस 56 kilocalorie energy. तो यहाँ पर anaerobic respiration में आप देख रहे हैं, कि यह जो कुलकोज molecules है, उसका incomplete oxidation हो रहा है, और वो ethanol या leptic acids के अंदर convert होता है, कम मात्रा में उर्जा इससे अमुक्त होती है, तो यह जो है anaerobic respiration, अब कुछ लोग anaerobic respiration को fermentation के साथ confused कर जाते हैं, कि anaerobic respiration और fermentation दोनों एक ही चीज़ है, यह सही है कि anaerobic respiration और fermentation दोनों oxygen के बगैर oxidation करते हैं, respiratory substrates का और दोनों के दावरान उर्जा निकलती है, जो कि cells को उर्जा प्रदान करने का कारे करती है, दोनों में एक सीरीज आप oxidation reduction reactions होते हैं, लेकिन anaerobic respiration सादय और, वो cellular होगा, cell के अंदर होगा, लेकिन fermentation जो है, वो extra cellular enzymes के through outer mediums के अंदर भी हो सकता है, anaerobic respiration आम तवर पे फंजाई, जो है, कुछ सो करते हैं, fermentation कुछ bacteria सो करके जो है, वो एथिल एलकोहल का निर्माड करते हैं, इसको आप लोग जानते हैं, कि सबसे पहले fermentation की प्रक्रिया को, जो है, Lewis Pasteur में denote किया था, तो ये confuse नहीं करना है, anaerobic respiration और fermentation दोनों के बीच में अंतर ये है, कि fermentation एक्स्ट्रा सेलूलर भी हो सकता है, एक्स्ट्रा सेलूलर इंजाईम की मदब से, जबकि anaerobic respiration हमेशा intracellular होगा, अब हम aerobic respiration की बात कर लेते हैं, aerobic respiration में हमने आपको ये बताया, कि इसमें complete oxidation होता है, तो जब complete oxidation होता है, तो इसके लिए चार बिभिन steps के अंदर ये complete oxidation होता है, पहला जो process होता है, इसको हम जो है कहते हैं, glycolysis, glycolysis, वो process है, जिसमें oxygen का कोई involvement नहीं होता है, और इस दोरान जो है, वो glucose molecules, वो pyruvic acids molecules का निर्मार करते हैं, तो glycolysis की जो प्रक्रिया है, वो cell के cytoplasm में होती है, इसका oxygen की उपस्तिशी या उपस्तिशी से कोई लेना देना नहीं है, इसलिए इस प्रक्रियो ग्लाइकॉलसीस है, ये aerobic और anaerobic में दोनों में कामन होती है, दूसरी प्रक्रिया इसमें क्या होती है, कि pyruvic acid से, pyruvic acid जो है, वो acetyl coenzyme A का निर्मार करते हैं, तीसरी प्रक्रिया इसके अंदर जो है, TCA cycle है, TCA cycle या creep cycle, cycle, और चौथी जो प्रक्रिया है, electron transport chain और oxy phosphorylation, का मतलब है, जहां मैंने बताया, कि जहां phosphorylation सब्द आये, वहां आपको इस्रमठना है, कि phosphorylation is that phenomenon, by which ATP are synthesized from the ADP and in organic phosphate, तो ये प्रक्रिया ATP के निर्मार की है, चूकि ये ATP वो respiration के दवरान हो रहे हैं, इसलिए इसको हम आकसी phosphorylation कहते हैं, दो सब्द आते हैं, photophosphorylation और oxy phosphorylation, photophosphorylation जो है फ्रकास translation के दवरान जो ATP के निर्मार की प्रक्रिया है, उसको हम photophosphorylation कहते हैं, और स्वसन के दवरान जो ATP के निर्मार की प्रक्रिया है, उसको हम oxy phosphorylation कहते हैं, तो इन topics को हम अलग-अलग अगले video के अंदर discuss करेंगे,